मैं अभी कल पेपर में पढ़ रहा था, रोज पेपर पढ़ता हूं, पेपर पढ़ रहा था दिल्ली में। एक अधिकारी रेलवे से ही रिटायर्ड करके रह रहा है दिल्ली में, डिफेंस कॉलोनी में। उसके दो लड़के हैं, एक लड़का मिलिट्री में ब्रिगेडियर है, एक लड़का इनकम टैक्स अफसर कमिश्नर है। दोनों हैं ना क्लास वन, अपने अपने जगह। माँ बाप मर गए हैं, कोठरी में बंद हैं, पता नहीं कितने दिन पहले मरे हैं। बदबू आने लगी, बगल का पड़ोसी फोन किया, पुलिस आई, तोड़ी, लाश सड़ रहा है। लड़कों को फोन हुआ, आया, आएगा ना, ब्रिगेडियर कमिश्नर आया। एक ही दिन में फूक करके उनका दाह संस्कार करके दोनों चला गया अपने अपने ड्यूटी में। ये पढ़ाई किस काम की है बोलो तो जरा। इसमें कौन नहीं अपने माँ बाप को अपने साथ रख सकता था, समर्थ था कि नहीं था? यह संस्कार हम च्युत हो गए। जानते हैं कि यह बूढ़ा बूढ़ी से यह जो हमारा लड़का खराब होगा। हम इतने संस्कार च्युत हो गए हैं कि अपने बाप मातारी को देख नहीं रहे, जबकि वो भी कमा रहे हैं, घर अच्छा बनाए हैं करोड़ों का। वो घर किसको देंगे वो? देखो वो भी वही है। यदि वह घर किसी आश्रम को दे दे, किसी ट्रस्ट को दे दे, तो वह तो उसकी सेवा करता, लेकिन वो देगा नहीं, भले मर जाएगा उसी में, उसी में सर्प भी बन जाएगा, <laughs> घर की रखवाली में मरेगा। अभी तुमको कुछ दिन के बाद पहले कि हम कथा बता रहे हैं, घटना वृंदावन की। एक झोपड़ी बनाकर एक साधु रहता था, बहुत गरीब, दीन ही नकीन थे। वो झोपड़ी में मर गया। कोई साधु उसमें जाकर रहना चाहता था, देखता है कि उसका जो कपड़ा उपड़ा छोड़ा है ना, उस पर एक सर्प आकर बैठा है। वो हटाकर फेंक दिया, फिर बैठा झाड़ू उड़ू देकर, फिर कहीं चला जाता था, वो सर्प आकर बैठ जाता था। और साधुओं से कहा, कहा कि अरे पगले, वो देखो उसके कपड़े में, गंदे कपड़े जो पड़े हैं उसमें पैसा कुछ होगा, देखो तो है। तो देखा लोग उसमें सौ डेढ़ सौ रुपया पड़ा। रिचकारी नहीं होता है, अठानी दुआनी <laughs> जो भी मांगा था वो पड़ा है, सौ डेढ़ सौ रुपया पड़ा। कहा कि यह जो है मर गया है, लेकिन उसकी ममता उस पैसे पर है, इसलिए उस सर्प आकर के बनकर उस पर बैठता है।
अपने पैसे की रक्षा करने के लिए बैठता है, वो जाएगा नहीं। इसी तरह से हम धन कमा करके चले जाएंगे, मर गए उस घर में तो मर गए, फिर सर्प बनकर बैठेंगे ना। लड़का क्या करेगा? सर्प की पूजा करेगा? क्या करेगा बोलो जरा? थुराई करेगा? बड़ा कमा कर रख गया है, थुर देगा अच्छी तरह से। हम लोग जरा अपना देखो भविष्य क्या चाहते हैं। तब साधु ने कहा क्या किया जाए। साधु लोग मीटिंग किए कि उस पैसे को ले आकर यहाँ भंडारा हो रहा है, उस भंडारा में डेढ़ सौ का कुछ नमक खरीद कर दे दो, नमक। उस नमक भंडारा में पड़ जाएगा, सब खा लेगा, उस सर्प जोनि से मुक्त हो जाएगा। ऐसा ही किया लोग। फिर दूसरे दिन देखा कि उस पर नहीं आया, बैठा नहीं। दो दिन, चार दिन, दस दिन वो किया, लोग नहीं आया, क्योंकि उसकी पैसा तो पैसा में था ना, प्राण। तो हमारा प्राण संस्कार में नहीं रह गया है, पैसा में चला गया है। बड़ा हमारा पतन हो रहा है।